मैं शिखाशिवास और मेरे चैनल टिप्स थीएटर में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों आज फिर आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को दोस्तों यदि आपने लोकी का पौधा लगाया है और लोकी के पौधे के फूल सूख कर गिर जाते हैं और फल में कनवर्ट नहीं होते हैं या लोकी कुछ समय के बाद काली होकर तूट कर गिर जाती है तो इसका क्या कारण है और इससे बचने के लिए हमें कौन से फर्टिलाइजर का इस्तमाल करना है आप देख रहे हैं ये मेरे घर पर भी जो लोकी की बेल है बहुत ही हैल्दी लोकी लगी हुई है दो से तीन लोकी मैंने तोड ली है और इस लोकी को भी मैंने नहीं तोड़ा है दोस्तों जबकि ये अच्छी तरह से बड़ी हो चुकी है बस इससे जाता हमें इसे बड़ा नहीं करना है नहीं तो थोड़ी सी ये hard हो जाती है और फिर खाने में अच्छी नहीं लगती है तो मैंने सोचा चलिए आपके साथ एक वीडियो बना देती हूँ मैं तो वैसे बहुत तरह तरह के fertilizer का इस्तमाल करती हूँ और उनमें से जो सबसे best fertilizer होता है दोस्तों वही मैं आपके साथ share करती हूँ कि किस पौधे में कौन सा fertilizer अच्छा होगा ताकि वो fertilizer आपके पौधों को पोशक तत्वतों दे ही साथ ही साथ कीड़े लगने से भी बचाए मतलब वो fertilizer दोनों काम करे हाद का भी काम करे और साथ ही साथ pesticide का भी काम करें ताकि हमारे पौधों में fungus ना लगे कीड़े लगने ना पाएं और आज जो मैं आपके साथ जो fertilizer लेकर आई हूँ दोस्तों जो आपको बताना चाह रही हूँ मैं वो fertilizer पूरा 100% organic fertilizer है इसे डालने से plant की growth तो होगी ही साथ ही साथ पौधों में कीड़े भी नहीं लगेंगे तो वो जैविक खाड जिसका हम इस्तमाल करने वाले हैं दोस्तों वो है seaweed fertilizer seaweed fertilizer दो अलग-अलग रूपों में आता है liquid form में भी आपको market में मिलेगा और छोटी-छोटे granules के रूप में भी आपको market में मिलेगा छोटी-छोटे से दाने होते हैं आप इन दानों को पानी में भिगा कर इसका liquid form भी तयार कर सकते हैं तो आप किसी भी तरह का लें चाहे तो liquid seaweed fertilizer ले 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 या फिर granule वाला भी ले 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 और जो seaweed fertilizer होता है दोसों समुद्र में नीचे जो weeds होते हैं बस उन्हीं का extract निकाल कर इसे बनाया जाता है तो dry और liquid दोनों form में से आप इसका इस्तमाल भी कर सकते हैं तो ये लौकी की बेल आप देख लिजए दोसों कितनी हरी भरी है कहीं आपको कीडे लगे दिखाई नहीं दे रहे हैं तो ये सब दोसों खाद का ही असर है कि हम एक अच्छा खाद पौधों को देते हैं अच्छे nutrients पौधों को देते हैं तो हमारे पौधों की growth बहुत अच अच्छी होती है मैंने अपने terrace पर ही लौकी की बेल लगाई है जो बहुत अच्छी तरह से बढ़ रही आप देख सकते हैं इसकी अलग-अलग branches पूरे terrace में लटक गई है और जखा जखा पर इसमें लौकी लगी हुई है तो आपको अगर ये seaweeds fertilizer खरीदना है दोसों तो online purchase की link आपको description box में मिल जाएगी आप चाहें तो liquid खरीदें या मेरे जैसे इस तरह से granule form में जो आता है आप वैसा भी खरीज सकते हैं जैसे DAP होता है ना दोसों DAP के दानों के जैसे ही छोटे-छोटे से इसमें दाने होते हैं और इन दानों को आप यदि पानी में भिगा कर दो-तिन घंटे भी रखेंगे तो granules पानी में dissolve हो जाते हैं और आपका liquid fertilizer तैयार हो सकता है या आप चाहें तो एक तरीका और है आप चाहें तो इन granules को grinding jar में डाल कर fine powder बना ले और इस powder को पानी में घोल कर भी पौधों में डाल सकते हैं किसी भी तरीके से डालें चाहे तो liquid form वाला खरी दें solid खरी दें या फिर थोड़े से पानी में घोल कर आप इसे रख दें सभी प्रकार के पौधों में डालना है ये ना सोचें दोस्तों कि मैं ये fertilizer आपको सिर्फ लौकी के पौधे के लिए बता रही हूं किसी भी तरह के सबजियों के पौधों में डालें फ खंड के मौसम में हर 10 दिन में आप इसे डालें पौधों की मिट्टी में डालें जड़ के पास डालें या चाहें तो आप इसे इस प्रे की बोटल में डाल कर इस प्रे भी कर सकते हैं तो इस प्रे यह दिया आप करेंगे ना दोस्तों तो तुरंत ही इस खाद का असर पत्त साइस के और संख्या में भी बहुत जादा होते हैं तो दो से तीन तरह की मैंने लौकी लगाई ही दोस्तों आप देख गोल वाली जो लौकी होती ना आपको गोल गोल फल दिखाई दे रहे होंगे और लंबी वाली लौकी के बीज मैंने लगाय थे और दोनों ही तरह की लौकी मेरे हाँ तो दोस्तों यह जो हम seaweed fertilizer की बात कर रहे हैं इसे मैंने अब liquid कर लिया है मैंने आधा गंटा ऐसे ही छोड़ दिया था और पानी में अच्छी तरह से गुल चुका है अब आपको इसे पौधों की जड़ के पास डालना है पूरे पौधों में स्प्रे करेंगे तो पतियां जो है दोस्तों पतियों के थू जो इसके पोशक तत्व है तुरंथ ही पौधों तक के पहुचेंगे पौधों की जड़ तक पहुचेंगे और इसका तुरंथ ही असर आ अच्छी नहीं लगती है तो इससे हमें ये फाइदा होता है कि जब हम कोई भी स्ीड लिंग करते हैं कोई भी सीड्स मिट्टी में डालते हैं तो पक्षी को ये पज़ों को नहीं खाते हैं तो उनके कारण भी पौधों को उखाड लेते हैं या परिशानी होती है तो seaweed की smell इतनी strong होती है कि वो पक्षियों के साथ animals को भी अच्छी नहीं लगती है डॉग, cat, गिलहरी इसकी खुजबू को तो बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं बचाओ भी हो सकेगा तो सबसे बड़ी समस्या जालतर यही रहती है दोस्तों की गिलहरी आती है गिलहरी दाना चुग लेती है, बीज खा लेती है या फिर जो पक्षी होते हैं, चिडिया कोई, इन लोग भी कई बार बीज को चुग लेते हैं और हमें लगता रहे हमारा पौधा तो उगा ही नहीं, हमने तो बीज डाले थे तो पक्षियों से बीजों को बहुत बचाना पड़ता है यदि आप चाहें तो seaweed fertilizer को powder के रूप में आप चाहें तो potting mixture में भी मिला सकते हैं जब आप गंबले की मिट्टी तयार करते हैं तो मिट्टी में भी आप इस fertilizer को मिला दें इससे मिट्टी अच्छी उपजाऊ होगी और साथ ही साथ दोस्तों उस मिट्टी में जब पौधे हुगेंगे तो उसमें कीड़े नहीं लगेंगे और किसी भी बीज को न पक्षी और जानवर दोनों नहीं खाएंगे तो ये सबसे बड़ा मुझे इसका फायदा लगा इसलिए मैं आपके साथ इस फर्टिलाइजर का वीडियो शेयर कर रही हूँ कि आप लोग भी इसे खरीदें और वैसे भी दोस्तों ये बहुत ही सस्ता आता है मुश्किल से एक चम्मच आपको डालना है आप चाहें तो इसका लिक्विड बना कर रखें इसका पाउडर बना कर रखें या डारेक्ट लिक्विड भी खरीच सकते हैं मार्केट से ओनलाइन पर्चेस करना चाहते हैं तो भी आप ओनलाइन पर्चेस कर सकते हैं मैंने लिंक शेयर की है तो आप देख सकते हैं लोकी की बेल मेरी बहुत अच्छी तरह से चल रही है ये मेरे चछत का बाहर का हिस्सा दिखा रही हूँ दोस्तों ये देखें नीचे से मैंने शुटिंग की है कि ये जो बेल है पूरी चछत से नीचे लटक रही है और लौकी कम से कम 4-5 इसमें बड़ी बड़ी लौकी लग चुकी है तो इस तरह से आपकी भी लौकी कभी भी सड़ कर तूटेगी नहीं, गिरेगी नहीं किसी भी पोधे में आप इसका इस्तमाल करें और प्लांट को हेल्दी लखें तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइप साथ ही साथ कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा और यदि अच्छा लगा हो दोस्तों तोसे एक छोटा सा लाइप जरूर दे